हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma GK with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। पटवारी 2023 के लिए आज हम english के कुछ क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं। ये मॉडल्स रहेंगे, मॉडल से संबंधित हम कुछ क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं। इसके पहले मैंने बहुत सारे english के प्रैक्टिस क्वेश्चन करा चुकी हूँ और ये हमारी सीरीज़ का सत्तावनवा भाग है। इसके पहले हम छप्पन भाग कर चुके थे, अगर नहीं देखे हैं तो वो भी देख लीजिएगा। साथ ही प्रबंधन के एमसीक्यू भी मेरा कोर्सेज चल रहा है, पटवारी के पूरे पुराने पेपर जो प्रीवियस ईयर्स में आ चुके हैं वो भी चल रहा है, तो अगर वो नहीं देखे हैं तो सबको देख लीजिएगा ताकि आपकी तैयारी बेहतर हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इनमें हमको जो लिखा हुआ है ब्रैकेट में उनमें से हमको इसमें ब्लैंक भरना है। इससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि किस प्रकार से आप कहाँ पे कौन सा मॉडल का यूज़ कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन है ब्लैंक आई कम इन। ये तो बहुत सरल है, आप लोग कर ही लेंगे। आप स्कूल में पूछते हैं मे आई कम इन, तो यहाँ पे मे का मतलब क्या निकलता है कि जब आप किसी से कोई आदेश लेते हैं, तो किसी से कोई आदेश कर रहे हैं तो आदेश दे रहे हैं, आदेश सॉरी किसी से कुछ चीज़ पूछ रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं। जब भी आप रिक्वेस्ट करते हैं तो आपसे पूछते हैं मे, आपको क्या लगाना रहता है, may I come in, may I. तो इस प्रकार से आप यूज़ करते हैं तो वहाँ पे किसका यूज़ होता है, मे का यूज़ होता है। दूसरा ऑप्शन इसमें माइट दिया है। माइट का उपयोग वहाँ पर होता है जहाँ पे कोई चीज़ कंफर्म ना हो, शायद, संभवतः, एस इस प्रकार के शब्दों का अगर आपको डालना हो तो आप उसमें माइट का यूज़ करेंगे। चूँकि यहाँ पे आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं may I come in, may I come in, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, तो इसमें काय का यूज़ करेंगे, मे। तो पहले का आंसर आ जाएगा मे। दूसरा क्या है, he blank swim for hour when he was young. He blank swim, क्या बोल रहे हैं, he blank swim for hour when he was young. जब वह छोटा था तो वो घंटों स्विमिंग कर सकता था। देखो कैपेसिटी बता रहे हैं, कैन और कुड, कैन और कुड का उपयोग, दोनों का ही उपयोग कैपेसिटी बताने में किया जाता है। लेकिन यहाँ पे बात कब चल रही है, व्हेन ही वॉज यंग, मतलब पास्ट की बात चल रही है। तो जब पास्ट की बात होती है तो जाहिर सी बात है कि पास्ट वाला ही मॉडल यूज़ होगा। कैन मतलब भी होता है कर सकना और कुड मतलब भी, कुड मतलब होता है कर सकता था। कैन की सेकेंड फॉर्म क्या होती है, कुड होती है। तो आपका यूज़ क्या आ जाएगा इसमें, कुड आ जाएगा। He could swim for hour when he was young, वह तैर सकता था जब वह छोटा था या जब वह यंग था। तो इसमें क्या आ जाएगा, he could swim for hour. अगला क्वेश्चन है it is six, I blank leave now. It is six, अब छः बज गया है, आई ब्लैंक लीव नाउ, अब मुझे जाना चाहिए। जब भी हम कोई चीज़ बिल्कुल वजनदारी में बात करते हैं, फोर्सली बात करते हैं, तब वहाँ पे मस्ट का यूज़ होता है। मस्ट मतलब होता है चाहिए। मस्ट का मतलब क्या होता है, मस्ट का मतलब होता है चाहिए। तो वो बोल रहा है इट इज़ सिक्स, छः बज गए हैं, अब मुझे जाना चाहिए, अब मुझे ये छोड़ना चाहिए।
तो I must leave now, might का उपयोग तो मैंने आपको बताया था कि माइट का उपयोग वहाँ किया जाता है जहाँ पे कोई भी चीज़ कंफर्म ना हो, संभवतः हो, शायद हो। तो यहाँ पे तो है नहीं है। अब वो बोल रहा है मैं अब ये बज गया है समय, अब मेरा टाइम हो गया है, अब मुझे जाना चाहिए, तो काय का यूज़ करेंगे, मस्ट का। अगला है चौथा, ब्लैंक गॉड ब्लेस यू, तो ये भी आप कर लेंगे, मे गॉड ब्लेस यू। जब भी आप किसी से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, किसी को ब्लेसिंग दे रहे हैं, मतलब किसी को आशीर्वाद दे रहे हैं, तो आप काय का यूज़ करेंगे, तो आप मे का यूज़ करेंगे। अगला क्वेश्चन है blank she blank have been present for the puja. She blank have been present, उसके पास वो उसके पास एक प्रेजेंट है, किसके लिए, पूजा के लिए। तो ये किसके लिए होना चाहिए, ये सी शुड हैव चाहिए, she should have been present for the puja. उसको क्या होना चाहिए, किसके लिए होना चाहिए, पूजा के लिए। तो यहाँ पर क्या होगा, शुड का उपयोग होगा। शुड मतलब होता है चाहिए, विल मतलब विल का फ्यूचर के सेंटेंस में उपयोग करते हैं, फ्यूचर विल मतलब होता है होगा, होगी, उसमें हम विल का उपयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है student blank follow the rules of the institution. देखो यहाँ पे मस्ट भी है और नीड टू भी है। मस्ट मतलब है चाहिए, नीड टू मतलब है आवश्यकता। तो जब यहाँ पे पहले से ही फॉलो बोल रहे हैं तो हम नीड टू का यूज़ नहीं करेंगे, हम किसका यूज़ करेंगे, मस्ट का। मतलब स्टूडेंट को इंस्टीट्यूशंस के रूल को फॉलो करना चाहिए, ये नहीं कहेंगे कि आवश्यकता है, क्या कहेंगे, must. Student must follow the rule of institution, student must follow the rule of institution. अगला है Sunidhi blank leave for Delhi tonight. Sunidhi Sunidhi blank leave for Delhi tonight. Suniti Sunita आज दिल्ली की, आज रात को, मतलब भविष्य की बात कर रहे हैं, दिन में कि आज रात, दिन में बात कर रहे हैं और रात की बात कर रहे हैं। तो Sunidhi blank leave for Delhi tonight, तो सुनिधि को छोड़ना चाहिए। Sunidhi leave for Delhi tonight, तो सुनिधि भविष्य की बात कर रहे हैं, तो भविष्य की बात आता है तो काय का यूज़ होता है, विल का। मैंने बताया होगा, होगी, करेगा। तो क्या बोलेंगे हम, Sunita will leave for Delhi tonight. Sunita Delhi छोड़ेगी कब, आज रात को सुनीता दिल्ली छोड़ेगी। अगला है Ravi blank help you with the project. Ravi blank help you, Ravi इस प्रोजेक्ट के साथ तुम्हारी हेल्प कर सकता है या करेगा। कैन अगर आता है तो क्या होगा, कर सकता है। और सेल मतलब करेगा, तो करेगा का कभी भी सेल का यूज होता है आई, वी और यू और दे के साथ होता है। सिंगुलर नेम के साथ हमेशा विल का यूज होता है अगर हम आप फ्यूचर का कोई सेंटेंस बता रहे हो। यहाँ पर बात चल रही है कर सकने की, कर सकता है, कर सकता था, मतलब कैपेसिटी की बात हो रही है। तो यहाँ पे क्या आएगा, कैन। क्या बोल रहे हैं, Ravi blank help you with the project, तो Ravi can help you with the project, Ravi इस प्रोजेक्ट में तुम्हारी हेल्प कर सकता है, तो क्या आ जाएगा, कैन। <clears throat> अगला क्वेश्चन है Mahesh has missed Mahesh has missed several lecture. Mahesh ने बहुत सारे महेश महेश जो है बहुत सारे लेक्चर को मिस कर चुका है। He blank attend the lecture tomorrow. वह कल लेक्चर को अटेंड उस, उसको अब अब जब वो बहुत सारे लेक्चर लेक्चर या है मिस कर चुका है तो आपकी कोई भी आपका दोस्त होगा और वो बहुत सारे लेक्चर को मिस करेगा तो आप क्या करोगे? जब आपका बहुत सारे आ, आ, मतलब आपके दोस्त के बहुत सारे लेक्चर मिस होंगे तो आप बोलेंगे कि जो कल होना है ना लेक्चर वो तुम ज़रूर अटेंड, तो वो तुम्हें ज़रूर अटेंड करना चाहिए। मतलब तुम उसको बहुत फोर्सली बोल रहे हो। जब ये फोर्सली का बात करते हैं तो काय का यूज़ करते हैं? ऑट टू का। ऑट टू का मतलब भी होता है चाहिए। ऑट टू का मतलब क्या होता है? ऑट टू का मतलब भी होता है चाहिए। तो जब आप कोई चीज़ वजनदारी में किसी को बोल रहे हैं कि अब तुम्हें ऐसा करना ही चाहिए तो काय का यूज़ करेंगे? ऑट टू का उपयोग करेंगे। दसवां है you blank speak to Narendra about his issue. तुमको नरेंद्र से इस इशू के बारे में बात करना चाहिए। तो देखो चाहिए को हम क्या बोलेंगे? शुड बोलेंगे। तो क्या आ जाएगा इसमें? Should. You should speak to Narendra about the issue. अगला क्वेश्चन पढ़ने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप मध्य प्रदेश पटवारी की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे नोट्स ले सकते हैं। इस नोट्स में आपको एक अंग्रेजी की बुकलेट भी मिलती है जिसको ट्रिक और नियम के साथ कवर किया गया है। हर यूज जैसे कि मॉडल्स भी कर रहे हैं, प्रोनाउन कर रहे हैं, नाउन कर रहे हैं, आर्टिकल कर रहे हैं, तो उनके साथ आपको नियम मिलेंगे, उनके ट्रिक्स मिलेंगे, रूल्स पूरे मिलेंगे, जिससे आप उससे संबंधित कोई भी प्रश्न होगा कर पाएंगे। इसके साथ आपको टोटल दस बुकलेट मिलती हैं, प्रबंधन की, कंप्यूटर, गणित, तर्क शक्ति, ये सब बहुत आसान भाषा में फ्लो चार्ट, डायग्राम सहित कवर की गई हैं। इसके बाद एम पी जी के, भारत मध्य प्रदेश योजनाएं, बजट, आर्थिक सर्वेक्षण, व्यापम की परीक्षाओं में बार बार पूछे जाने वाले प्रश्न, तीन हज़ार वन लाइनर सामान्य ज्ञान के, तो ये सभी आपको मिलता है ओनली इक्कीस सौ निन्यानवे। इसके साथ आपको एक व्हाट्सएप का ग्रुप भी दिया जाता है, यहाँ भी आपकी तैयारी कराई जाती है, महत्वपूर्ण अपडेट यहाँ पे दिए जाते हैं, छोटी छोटी सी ट्रिक, चाहे मैथ्स की हो, रीजनिंग की हो, कंप्यूटर की शॉर्टकट की, इंग्लिश की वोकेबलरी, करंट अफेयर, सब कुछ आपको इस ग्रुप में करवाया जाए। ये ग्रुप आपके लिए एक रामबाण है, ये आपके लिए एक ऑनलाइन कोचिंग की तरह काम करता है, जिसमें आपको पूरे चौबीस घंटे के लिए आपको यहाँ पे सेवाएं दी जाती हैं। सेवाओं से मतलब है हर वक्त कुछ ना कुछ आपको दिया जाता है तैयारी के लिए। कोई भी सिंगल चीज़ आपके पास आती है ग्रुप में तो आप उसको तुरंत याद कर लेते हैं, तो वो आपको चीज़ तुरंत याद हो जाती है और वही एग्जाम में आएगी तो आप उसको तुरंत कर पाएंगे, चाहे वो प्रबंधन के क्वेश्चन हो, चाहे कंप्यूटर के हो, चाहे हिंदी के हो, चाहे अंग्रेजी के हो, चाहे मैथ्स रीजनिंग के हों। तो अगर आप ये सब लेना चाहते हैं तो आप मुझे ऊपर दिए नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। भारत में कहीं भी रहते हो, सात से आठ वर्किंग डेज में आपके पास पहुँच जाएंगे। अब हम अपना अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं।
दस क्वेश्चन हमारे हो गए थे, ग्यारहवा क्वेश्चन देखते हैं। ग्यारहवा क्वेश्चन है I will take care of your things, मैं तुम्हारी चीज़ों का, तुम्हारी वस्तुओं का टेक केयर करूँगा, मैं तुम्हारी वस्तुओं का टेक केयर करूँगा। You blank worry about them, इसका मतलब है तुमको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, चिंता का ज़रूरत नहीं है को क्या बोलते हैं, नीड नॉट। नीड नॉट मतलब होता है आवश्यकता नहीं है या ज़रूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन है we blank never break the laws of society, हमको कभी भी समाज के नियमों को तोड़ना नहीं चाहिए, हमको कभी भी समाज के नियमों को तोड़ना नहीं चाहिए। तो जब ऐसी बात आती चाहिए का है, कोई आ, किसी भी कोई अच्छी चीज़ का पालन करने का बोल रहे हैं और विद द रूल्स बोल रहे हैं, तो किसका यूज़ होता है, तो शुड का यूज़ करते हैं। अगला क्वेश्चन है मेघना is blank getting up late in the morning, मेघना is getting up late, मतलब इसका है यूज्ड टू और वुड। वुड तो होगा नहीं क्योंकि फ्यूचर का विल की सेकेंड फॉर्म होती है, फ्यूचर का होगा होगी इस तरह का, ऐसा तो है नहीं है। ये ये बोल रहे हैं, देखो इसमें एक शब्द आ रहा है यूज्ड टू। यूज्ड टू का यूज़ कहाँ होता है, यूज्ड टू का यूज़ होता है कि कोई ऐसी आ, कोई ऐसी पास्ट की आदत जो पास्ट में है आपके पास और अभी नहीं है, आप उस चीज़ से यूज्ड टू है, मतलब आदतन है आप, तो उसके लिए यूज्ड टू का यूज़ होता है। तो मेघा इज़ गेटिंग, मेघा को, मेघा यूज्ड टू है getting up late in the morning, सुबह में लेट उठने की। Sudhir is never late, Sudhir कभी लेट नहीं होता। There there blank be some problem at his place, इसमें क्या हो जाएगा, उसके there must be some problem, वो कभी लेट नहीं होता। वो कभी किसी दिन अगर वो लेट हो गया हो तो बोलेंगे कि वो कभी लेट नहीं होता है, कुछ प्रॉब्लम हुई होगी इस प्लेस पे तभी वो लेट हुआ है। तो क्या हो जाएगा, मस्ट, ज़रूर कुछ हो गया होगा, कुछ होना चाहिए। तो मस्ट मतलब होता है ज़रूरी, बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो, बहुत वजनदारी में कोई बात कर रहे हो तो मस्ट का यूज़ करते हैं। अगला है Ravi is hand right hand working and intelligent, Ravi is hard working and Ravi बहुत ज़्यादा हार्ड वर्कर है, बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है। You blank worry about his studies, तुमको जरूर उसको उसकी स्टडी को लेकर चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो उसमें जाएगा you need not worry about his study. अगला है she blank surely help you, वह ज़रूर तुम्हारी हेल्प करेगा या उसे तुम्हारी हेल्प करनी चाहिए। तो इस इसमें काय का यूज़ करेंगे, वो तुम्हारी पक्के में हेल्प करेगा, आप ऐसा उसने हेल्प की नहीं है, आप उसको बता रहे हैं कि करेगा। तो जब भी आपको कोई चीज़ का श्योर नहीं और फ्यूचर में होने वाली हो तो किसका यूज करते हैं, विल का यूज़ होगा। तो क्या आंसर आ जाएगा इसका, will, she will surely help you. अगला क्वेश्चन है blank you open the gate please, open the gate, क्या प्लीज़ आप गेट खोलोगे, तो इस प्रकार का यूज़ हो, तो खोल सकते हो, खोलना चाहिए, तो अपन यही बोलते हैं ना कि आप प्लीज़ गेट खोल सकते हैं, तो आप उसको रिक्वेस्ट कर रहे हैं तो वहाँ पर कर सकते हैं, कैपेसिटी की भी बात हो रही है तो काय का यूज़ हो जाएगा, कुड का यूज़ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अठारहवा, रोहित वर्कड हार्ड, रोहित बहुत मेहनत करता है, सो that he blank pass, तो हम ये प्रार्थना करेंगे कि हे भगवान तो वो पास हो जाए। रवि रवि बहुत मेहनती है, वो मेहनत की, उस रवि ने बहुत मेहनत की, रवि ने बहुत मेहनत की, Ravi Rohit worked hard, Rohit ने बहुत मेहनत की, सो that he may pass, तो वह पास हो जाए। फ्रेंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे व्हाट्सअप, टेलीग्राम, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा की लिंक मिल जाएगी, ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। अगर आपने आपका नंबर मुझे व्हाट्सअप पर सेव नहीं कराया है तो six two six zero one nine zero nine double four पर number nine zero nine double four पर सेव करा दीजिएगा, आपको वहाँ पर महत्वपूर्ण जानकारी, महत्वपूर्ण अपडेट मिलता रहेगा। अगला क्वेश्चन है, I am sure the officer blank in his room. मैं उस ऑफिसर से श्योर था, ब्लैंक इन हिज रूम, तो उसको, उसको रूम में होना चाहिए, तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, must. Rita was not feeling well, Rita feel अच्छा फील नहीं कर रही थी। She blank be feeling feeling sleeping now, जब वो अच्छा फील नहीं करे तो हम कहते हैं ना कि थोड़ा आप रेस्ट कर लो, थोड़ा आप सो जाओ, तो क्या का यूज होगा, हम कहेंगे अब संभवतः उसको क्या करना चाहिए, सो जाना चाहिए, शायद अब उसको थोड़ा सा रेस्ट कर लेना चाहिए। तो she might be sleeping now, Rita was not feeling well, she might be sleeping now. So friends ये थे हमारे आज के बाईस क्वेश्चन, ये हमने मॉडल्स के आपको करवाए हैं। ऐसे ही और क्वेश्चन लेके आऊँगी, पूरे जितने भी टॉपिक हैं उसका एक मैराथन लेके आऊँगी english के प्रैक्टिस क्वेश्चन का, तो आपकी english की बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी। बाकी कंप्यूटर की कल शॉर्टकट की से संबंधित क्वेश्चन भी डाले हैं, प्रबंधन की ट्रिक और प्रबंधन के क्वेश्चन की एमसीक्यू चल ही रहा है, हिंदी का भी चल रहा है, तो अगर आपने नहीं देखे हो तो ज़रूर देखिएगा। और ये हमारा पचपन, छप्पन व सत्तावन भाग था, अगर इसके पहले के भाग नहीं देखे हैं तो ज़रूर देख लीजिएगा। Okay friends, thank you.